Hello very very good evening, hello very very good evening. मैं विवेक रावत आप सभी का Adda247 के इस CLAT and others entrance exam पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों टाइम हो चुका है 8:30 पीएम और इस समय हम आपके लिए लाते हैं बहुत ही जबरदस्त सीरीज जिसमें आज हम आगे बढ़ रहे हैं। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जैसा कि दो दिन से हम पूरा अच्छे से देख रहे हैं problems on age. आज हम problems on age के आगे कंसेप्ट को देखेंगे, फिर हम आगे डिस्कस करेंगे। तो पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, जो जो अभी एक बार फटाफट लाइव नहीं आए, एक बार फटाफट लाइव आ जाइए और इस सेशन को कर दीजिए शेयर, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये पहुंच सके और आप, आपके साथ साथ वो भी इसका फायदा उठा सकें जो जिनको अच्छे से कंसेप्ट क्लैरिटी में प्रॉब्लम होती है क्वांट सेक्शन में। फटाफट आ जाइए। बिल्कुल एक बार आप सभी के मैसेज ले लेते हैं, हमारे साथ आ चुके हैं। बिल्कुल Sabiya, very very good evening. Sabiya आ चुके हैं, सुरेंद्र पाल आ चुके हैं, विकास तिवारी आ चुके हैं, अंशिका त्रिपाठी आ चुके हैं, दिलकुश आ चुकी हैं। Very very good evening all of you. मैं आप सभी का एक बार दोबारा स्वागत करता हूं। बहुत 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 वेलकम है आप सभी का, जिससे आप अच्छे से सेशन के साथ जुड़ पाए। बिल्कुल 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 सभी का very very good evening, very very good evening, very very good evening भाई, सभी को बहुत बहुत स्वागत है। करते हैं आज हम सेशन को स्टार्ट, देखते हैं, बढ़ाते हैं, नई चीज देखेंगे। आज सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, कल हम दो दिन से problems on age को डिस्कस कर रहे हैं। हम दो दिन से problems on age को डिस्कस कर रहे हैं। हम सर एज वाले क्वेश्चन क्लैट में आते हैं क्या? हाँ आते हैं भाई, कभी भी आ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इसमें सीईटी लॉ वाले में, सीईटी लॉ में आते हैं। हाँ जी बिल्कुल आते हैं, हंड्रेड परसेंट। एमएससीईटी की बात कर रहे हैं आप, अशर बैग किसकी बात कर रहे हैं? I guess you come today with the new trick and some new Brahmastra. <laughs> Number one, बिल्कुल। तो आज हम इस टॉपिक को खत्म कर देंगे, आज इसका लास्ट डे होगा और आज इसको खत्म करने के बाद कल हम एक नया टॉपिक लेके आएंगे, आएंगे आपके सामने, वो है पार्टनरशिप। आज इस टॉपिक को फाइनल करेंगे, कल एक नया टॉपिक लाएंगे और फिर हम पूरा धुआंधार उड़ा देंगे पार्टनरशिप के कंसेप्टों के साथ। और पार्टनरशिप बड़ा बेसिक कंसेप्ट है जिसमें यूज होते हैं। बिल्कुल यस एमएससीटी, बिल्कुल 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 हाँ जी अशद बेग आते हैं। लेकिन देखिए होता क्या है, लेकिन होता क्या है क्वांट सेक्शन में question of number of question जो आपके हैं, अब आई थिंक आपने जेनरिक जो सुने होंगे, अगर आपको किसी भी, किसी भी एग्जाम से रिलेटेड आपको किसी चीज से इंफॉर्मेशन लेनी हो तो बच्चों आप हमारे, आप हमारे जेनरिक भी देखा करें। जेनरिक में हम आपके लिए वीडियो रिकॉर्डेड करते हैं जिससे आपकी सारी इंफॉर्मेशन मिल सके। जेनरिक में जैसे आपको पता है एमएससीटी में दो एग्जाम होते हैं, मैं एक बार बता दूं, M S C T, M H C E T में दो एग्जाम है लॉ वाले में, एक है थ्री ईयर वाला और एक है आपका फाइव नंबर। तो मैं बताऊं थ्री ईयर वाले में क्वांट नहीं आती है, इसमें क्वांट नहीं आती, केवल रीजनिंग वाला पोर्शन आता है, लेकिन इसमें क्वांट पूछी जाती है टेन मार्क्स की, इसमें क्वांट पूछी जाती है टेन मार्क्स की, नंबर वन, ठीक है, पहला पॉइंट। इसमें क्वांट पूछी जाती है, उसमें क्वांट नहीं आती, पहला पॉइंट। दूसरा ये नंबर वन, तो अगर आपको, अ, एलएलबी फाइव ईयर वाला पेपर देना है तो आपका क्वांट हंड्रेड परसेंट मिलेगा और आपको इससे बहुत बेनिफिट होगा। हम जो भी क्वेश्चन आपको करा रहे हैं इनमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इंक्लूडेड है, जो जो प्रीवियस ईयर में आए हैं वो हमने इंक्लूड कर रखे हैं, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, बिल्कुल इस बात से बिल्कुल टेंशन ना लीजिए, नंबर वन। तो दोस्तों आज हम जो है सबसे पहले तो मैं बता दूं problems on age को आज हम फाइनल टच देंगे। आज का दिन होगा इसको फाइनल टच देने का, फाइनल टच देंगे आज इस चैप्टर को, और इस चैप्टर के फाइनल टच के बाद मैं हम नया चैप्टर कल से स्टार्ट करेंगे, आज से स्टार्ट नहीं करेंगे, कल से स्टार्ट करेंगे। हम डिस्कस कर चुके हैं, इसमें दो तरह की प्रॉब्लम डिस्कस कर रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिए। नंबर वन, पहला पॉइंट, वंदना, बिल्कुल बिल्कुल, very very good evening Vandana. हम इसमें दो तरह की प्रॉब्लम को डिस्कस कर रहे हैं स्टूडेंट। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट, पहला हम डिस्कस कर रहे हैं कंसेप्ट बेस। कंसेप्ट क्या होता है, कब एज इंक्रीज होती है, कब एज डिक्रीज होती है, इसका कंसेप्ट क्या है। नंबर टू, सेकंड हम कंसेप्ट डिस्कस कर रहे थे language base. Good evening, good evening, knowledge in general. Second हम डिस्कस कर रहे थे लैंग्वेज बेस, सेकंड हम डिस्कस कर रहे थे लैंग्वेज, और पहला था कंसेप्ट बेस, पहला था कंसेप्ट बेस। तो लैंग्वेज वे में क्या था, मेन था लैंग्वेज। तो आज हम इसके मिक्स क्वेश्चन करेंगे। जो आज की क्लास होगी, टुडे क्लास जो होगी वो मिक्स क्वेश्चन की होगी। मिक्स क्वेश्चन करेंगे हम इसके रिलेटेड, जिसमें आपका कंसेप्ट भी होगा, लैंग्वेज भी होगा, दोनों को मिक्स। और अगर आप बच्चों एवरेज चैप्टर पढ़ेंगे, कुछ क्वेश्चन मिक्सर एज के, problems on age के एवरेज चैप्टर में गिवन है, तो उसमें एवरेज का कंसेप्ट कैसे वर्क करता है वो हम तब अच्छे से समझेंगे जब हम एवरेज पढ़ेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो ये जो चैप्टर था, ये केवल ये जो चैप्टर एवरेज का जो कंसेप्ट है हम एवरेज वाले पोर्शन में समझेंगे, और ये वाला पोर्शन, ये वाले कंसेप्ट इस वाले पोर्शन में, ठीक है। कंफर्म है, किसी को कोई डाउट हो एक बार फटाफट कमेंट करिए। तो आज मैं आपके लिए कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन लाया हूं, मतलब आज हम मिक्स करेंगे ना, वो ना वो आपका, अ, उसमें कंसेप्ट भी होगा, उसमें लैंग्वेज प्रॉब्लम भी होगा, दोनों क्वेश्चन कैसे आते हैं ये हम देखेंगे। चलिए क्या एक बार फटाफट स्टार्ट करें सेशन को, एक बार फटाफट थंब भेजो, एक बार सभी थंब भेजिए। हाँ सर स्टार्ट कर दो सेशन को, एक बार सभी थंब भेज दीजिए। From tomorrow we are with new chapter. बिल्कुल बिल्कुल, कल हम, कल हम पढ़ेंगे पार्टनरशिप, कल का नया चैप्टर होगा पार्टनरशिप, ठीक है दोस्तों।
बिल्कुल, कल नया चैप्टर पढ़ेंगे, साझेदारी, हिंदी में कहते हैं साझेदारी। बहुत बढ़िया, चलो फिर अब मैं कोशिश करूंगा जो मैं अब पढ़ाने जा रहा हूं वो आप खुद ही आंसर निकालें, मुझे उसमें कुछ भी समझाना नहीं है। जो मैं अब आपको पढ़ाने जा रहा हूं उसका आंसर आप खुद ही निकालें, उसमें मैं कुछ भी नहीं समझाना है क्योंकि वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो जो भी मैं आपको अब पढ़ाने जा रहा हूं आपको उसका आंसर खुद देना है, खुद, ठीक है। तो ये लीजिए आपके सामने पेश है, नहीं होगा तो मैं सॉल्व करूंगा। ये लीजिए आपके सामने पेश है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन नंबर वन जो हम क्वेश्चन है करने जा रहे हैं, बहुत ही प्यारा राज दुलारा पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखते हैं आप इस क्वेश्चन को कैसे निकालते हैं, आप इस क्वेश्चन को किस तरह से हैंडल करते हैं। ये रहा आपके सामने नंबर नेक्स्ट। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा नंबर वन। तो इसमें कुछ मिक्स होंगे, कुछ अलग होंगे, दोनों का हैंडल करना है, घबराने की जरूरत नहीं है। नंबर वन करिए फटाफट, खुद निकालिए, खुद आंसर निकालने हैं आपको इन क्वेश्चन। लेट्स गो। बिल्कुल, तो ये जो क्वेश्चन है कुछ मिक्स फॉर्म में है, आप कर भी चुके हैं, नहीं करा है तो मैं दोबारा बता दूंगा, कोई घबराने वाली बात नहीं है। चलिए तो मैं ये एक काम करता हूं, ये, ये ऑप्शंस मुझे दिक्कत करते हैं, मैं इन ऑप्शनों को उधर लिख देता हूं, ऑप्शन की जरूरत नहीं है, ये तो आप ऐसे निकाल देंगे। चलिए ऑप्शन हमने हटा दिए ताकि हमें स्पेस बन जाए। खुद निकालिए नंबर वन। मैं क्वेश्चन पढ़ने जा रहा हूं, तो आ, कल से आ, <laughs> विकास कह रहे हैं तो कल, तो कल से साझेदारी के साथ आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल भाई, पार्टनरशिप, पार्टनर, पार्टनरशिप कैसे की जाती है किसी के साथ, ये सीखना तो बहुत ही जरूरी है। देखो बच्चों, है कि नहीं, क्योंकि तुम्हें भी आगे जाके पार्टनरशिप करनी है, करनी है कि नहीं भैया? मैरिज के बाद पार्टनरशिप तो होगी, तो पार्टनरशिप के कंसेप्ट तो मुझे अभी से सिखाने होंगे ना, तभी तो तुम सीख पाओगे पार्टनरशिप के concept, basic concept. The ratio of the, मैं क्वेश्चन पे आ रहा हूं सीधा, नंबर वन क्वेश्चन पे आ रहा है, the ratio of the present age of son, the ratio of the present age of son and the father is for ratio five. ध्यान समझिए, नंबर वन, नंबर वन, वन रेशियो फाइव। वर्तमान एज, पुत्र और पिता की वर्तमान एज का रेशियो एक अनुपात पांच है। पुत्र और पिता की वर्तमान एज का रेशियो एक अनुपात पांच है। पुत्र और पिता की the ratio of the present age of son and father is one ratio five, number one. And the ratio of father and mother, father and mother का रेशियो फाइव रेशियो फोर है। तो फादर और सन का कितना है, वन रेशियो फाइव, और फादर और मदर का कितना है, बिल्कुल Kaushal, Kaushal very good evening, five ratio four, five ratio four, number one. तो बताना है आफ्टर टू ईयर, दो साल के बाद, sorry sir I am late, no okay okay ज्यादा लेट नहीं हुआ, क्वेश्चन अभी स्टार्ट हुआ है। After two year the ratio of the son and his mother is three ratio ten. कितना प्यारा क्वेश्चन है।
After two year the ratio of the son and his mother is three ratio ten, then find the present age of father. Find the present age, खुद निकालो एक बार, खुद करिए एक बार ट्राई। आप खुद करेंगे तो सबसे ज्यादा सीखने को मिलेगा। जितना ज्यादा क्वेश्चन खुद ट्राई करेंगे, देखिए मैं तो हूं ही समझाने के लिए भाई, मैं तो आपको समझाऊंगा, लेकिन जितना ज्यादा आप क्वेश्चन खुद निकालेंगे उतना आपको प्रॉफिट मिलता है, उतना कंसेप्ट क्लैरिटी होती है, उतना समझ में आता है बहुत ही जबरदस्त तरीके से। बहुत बढ़िया, वंदना ने आंसर दे भी दिया भाई, वंदना ने आंसर दे भी दिया। ऐसे आंसर देना इतनी स्पीड से, देखिए है ना वंदना, आप बहुत, आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा अगर आप इसी कंसिस्टेंसी से लगे रहते हो बच्चा, तो हंड्रेड परसेंट आगे बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। चाहे आप CLAT का एग्जाम दें, सर डेटा खत्म हो गया था, सर डेटा रिचार्ज करवाया भी, तो चाहे आप, चाहे आप, चाहे आप कोई भी पेपर दें, अगर आप सीयूटी, क्योंकि सुनने में आ रहा है अगले साल से या इस साल से हो सकता है अभी नोटिफिकेशन आएगा कि law entrance exam का स्टार्टिंग भी वो सीयूटी में मर्ज कर सकते हैं, जो प्री वाला पेपर है जीटी वाला पेपर हो सकता है मर्ज करें, तो बच्चों आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। आइए तो द, अब इस क्वेश्चन को कैसे करें, सबसे बेस्ट मेथड क्या हुआ, आइए देखते हैं। नंबर वन, सबसे बेस्ट मेथड इस क्वेश्चन करने का क्या हुआ, इस चीज को समझते हैं, बहुत ध्यान समझना। नंबर वन, हम एक एक पॉइंट को समझा देंगे। The present age of son and father, ये सन है भाई साहब, पुत्र है, ये सुपुत्र है और ये फादर है, सन एंड फादर, और उनका रेशियो दे रखा है वन रेशियो फाइव। बहुत ध्यान से समझिएगा इस चीज को, बहुत ध्यान से, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, जैसे भी सावधानी हटी दुर्घटना घटी। आइए, and the ratio of father and mother, son and father, और ये है father ji, and the ratio of mother, और वो रेशियो कितना दिया है, that is the five ratio four, five ratio four. बताइए it is true और false. The ratio of the son and his mother, बताना है सन का और मदर का एज जो दे रखी है, उसने खुद ही दे रखी है, वो खुद ही दे रखी है, वो कितनी दे रखी है, five ratio ten, three ratio ten, three ratio ten. तो बताना उनकी एज क्या होगी। ध्यान समझिए, बहुत ध्यान से समझना इस चीज को, बहुत ध्यान से समझना इस चीज को। नंबर वन, पहला पॉइंट, इसमें जो कंसेप्ट लगने जा रहा है, बहुत ध्यान समझना, जो इसमें कंसेप्ट लगने जा रहा है बच्चों, वो कंसेप्ट है, वो कंसेप्ट है रेशियो का। तो थोड़ा सा मैं, वैसे हम रेशियो बहुत डिटेल में आगे पढ़ेंगे, थोड़ा सा मैं, थोड़ा सा मैं बताता हूं, थर्टी फोर में भी आ रहे हैं, आ रहे हैं। सबसे पहले इतना बताइए, अगर x रेशियो y है, पहले हम रेशियो के छोटे से कंसेप्ट की बात कर लेते हैं जो हमें यहां यूज होगा। X रेशियो y बराबर दे रखा है मान लीजिए थ्री रेशियो फोर मान लीजिए, और y रेशियो z दे रखा है मान लीजिए थ्री या फाइव रेशियो सेवन मान लो, थोड़ी देर के लिए ध्यान से देखिए। नंबर वन, आपको बताना है x ratio y ratio z की वैल्यू क्या होगी, x ratio y ratio z की वैल्यू। बहुत ध्यान समझना इस चीज को, बहुत ध्यान समझना एक एक पॉइंट को।
एक एक पॉइंट को बहुत ही ध्यान से समझिएगा, एक एक पॉइंट को बहुत ध्यान से समझना, एक एक पॉइंट को। तो मैंने बोला सर वहाँ सबसे पहले वहाँ जाने से पहले मैं आपको एक एक चीज बहुत ही डिटेल में समझाता हूँ, बहुत ही जबरदस्त तरीके से, ताकि बारीक चीज, ताकि आपको अप्रोच, जब आपको बहुत चीजें डिटेल में पता होंगी तो आपको अप्रोच लगाने में प्रॉब्लम नहीं होगी, आप तुरंत अप्रोच लगा सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको बेसिक क्लियरिटी बहुत जरूरी है, क्योंकि क्वांट में और स्टडी में कभी भी किसी भी बड़े एग्जाम की तैयारी करें तो एक बड़ा सिंपल सा लॉजिक है कि जो आपको नहीं करना है वो सबसे ज्यादा पता होना चाहिए इसके कंपेयर में कि क्या आपको पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है वो सबसे ज्यादा पता, तो किस रास्ते पर नहीं जाना है और उसके जाने से क्या लॉस है ये भी पता होना चाहिए। तो मैंने कहा एक्स वाई है थ्री रेशो फोर, वाई जेड है फाइव रेशो सेवन। तो मैं अगर बोलता हूं आपसे एक्स वाई जेड क्या होगा, तो इसको निकालने के दो मेथड होते हैं। मेथड नंबर वन, सर इसको कैसे करें, सर इनकी मल्टीप्लाई सेवन फाइव थ्री या फिफ्टीन, दैट इज फिफ्टीन, क्लियर और नॉट, फिफ्टीन, और इसकी मल्टीप्लाई सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, दैट इज एक्स आता है ये और ये आता है जेड। पहले बताइए फटाफट, इट इज क्लियर और नॉट। ये चीजें हमने रेशियो में पढ़ी हैं, फिर भी जिसका रेशियो दोबारा नहीं पढ़ा गया है हम उसको आगे डिस्कस करेंगे दोबारा से। इट इज क्लियर और नॉट? बहुत बढ़िया, सुरेंद्र पाल ने तो आंसर बता दिया, fifteen twenty twenty eight, very good. और हमेशा इसकी मल्टीप्लाई करते हैं फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी। इट इज क्लियर और नॉट? फटाफट कमेंट करिए। वेरी गुड, वंदना भी कह रही है सबको क्लियर है, वेरी गुड। नंबर वन सबको क्लियर है, ये बेसिक चीज है, वेरी गुड। इसी को क्वेश्चन को करने का एक तरीका और होता है बच्चों, अगर आप चाहते हैं कि सर इस, इसी क्वेश्चन को करें, ध्यान से देखिए, एक मेथड और होता है। क्या होता है इसी क्वेश्चन को करने का एक मेथड और, तो मैंने स्लाइड बदल ली है तो मैं दोबारा से इस क्वेश्चन को कराऊँगा। क्या होता है मेथड नंबर वन, एक तरफ लिखते हैं एक्स, एक तरफ लिखते हैं वाई, एक तरफ लिखते हैं जेड। एक्स वाई है थ्री रेशो फोर और वाई जेड है पांच रेशो सात, फाइव रेशो फोर। पहले बताइए इट इज क्लियर और नॉट। एक्स वाई है थ्री रेशो फोर, एक्स वाई है थ्री रेशो फोर और वाई जेड है five ratio seven. It is clear और नॉट? कमेंट करो फटाफट। इट इज क्लियर और नॉट, कमेंट करिए फटाफट। इट इज क्लियर और नॉट। तो जैसे आप ये देखते हैं तो आपने कहा हम इसको, इसको कहते हैं arrow method, that is called arrow method. ये जो मैं अब यूज करने जा रहा हूं इसको कहते हैं arrow method. Arrow method, arrow जहाँ एरो बढ़ता है वहाँ डेटा को रिपीट करते हैं। यहाँ स्पेस खाली है यहाँ डेटा लिख देते हैं, यहाँ स्पेस खाली है यहाँ डेटा लिख देते हैं। बताइए इट इज क्लियर और नॉट, इट इज क्लियर और नॉट। ये डिटेल हम सीखेंगे जब हम पढ़ेंगे रेशियो प्रोपोर्शन, ये डिटेल हम सीखेंगे जब हम पढ़ेंगे रेशियो प्रोपोर्शन। तो अब इनकी मल्टीप्लाई फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। बताइए इट इज क्लियर और नॉट, कमेंट करो फटाफट।
It is clear और नॉट? कमेंट करो फटाफट। नहीं कोई नहीं, ज्यादा लेट नहीं हुआ आप, चलो ज्यादा लेट नहीं हुआ, अभी स्टार्टिंग हुआ है। तो मैं ये बोलना चाह रहा हूं, मुझे, मुझे नहीं लगता किसी को कोई डाउट होगा। जस्ट हमने देखा एक्स वाई दे रखा हो तो एक्स वाई जेड कैसे निकाला जाता है, कंफर्म है, बहुत क्लियर है सबको। एक बार फटाफट थंब भेजो। और अगर आपको ये कंफर्म है भाई, सबको क्लियर है, तो यहां अगर मुझे सन और फादर दे रखा है ये, और सन और मदर दे रखा है, सन और मदर, तो अगर मुझे निकालना हो सन का, फादर का और मदर का रेशियो, आप बोलेंगे फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव फोर जा ट्वेंटी। बताइए इट इज क्लियर और नॉट? फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी। इट इज क्लियर और नॉट? कमेंट करो फटाफट। क्या ये दोनों बराबर हैं? क्या ये दोनों बराबर हैं? कंफर्म है? इसे कहते हैं ब्रह्मास्त्र सूत्र। <laughs> बिल्कुल, तो ध्यान से समझना। तो आप बोलोगे, आप बोलोगे, आप बोलोगे, आप बोलोगे सर, आप बोलोगे सर फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, या फिर अभी कॉमन आ रहा है कुछ, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी वन, फाइव फोर, तो इसका रेशियो आ गया one ratio five ratio four, five ratio five ratio four. किसको डाउट है इसमें? ये केवल लग रहा है आपको दिखने में, वहां इतना कुछ भी नहीं करना है, वहां तो आप चुटकियों में कर दोगे। ये तो पहली बार करते हैं तो थोड़ा सा लगता है, तो थोड़ा सा मैं लिख दूं, son father mother one five four, son ratio father ratio mother one ratio five ratio four. पहले बताइए इट इज क्लियर और not? Number one sir, the ratio of दो साल के बाद, दो साल के बाद, दो साल के बाद उनका रेशियो हो जाएगा सन और मदर का थ्री टेन, थ्री सन और मदर, ये थ्री हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा। ये कौन सा है? ये है टू ईयर आफ्टर, दो साल के बाद, after two year, after two year. और ये कितना है? क्वेश्चन में साफ साफ लिखा है प्रेजेंट, ये है प्रेजेंट, ये है प्रेजेंट। पहले बताइए, तो इसमें, इस क्वेश्चन में हमने रेशियो का बहुत ही प्यारा यूज किया है, रेशियो को भी यूज किया, क्वेश्चन को भी यूज किया। पहले बताइए इट इज क्लियर और नॉट? हंड्रेड परसेंट क्लियर। किस किस को क्लियर नहीं बचे बताओ, बताइए इतना। अब कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन को वेरिएबल मान के भी किया जा सकता है, बिना वेरिएबल के भी किया जा सकता है, जैसे मर्जी कर दो। आइए, तो आप बोलोगे सर बहुत ध्यान से समझना, सर हम जैसा देखते थे थ्री और थ्री और वन का डिफरेंस टू, सर फोर और टेन का डिफरेंस टू, बताइए इट इज बैलेंस, क्या ये बैलेंस है? क्या ये रेशियो बैलेंस है? मुझे कमेंट करो, क्या ये रेशियो बैलेंस है और नॉट? क्या ये रेशियो जो आपके सामने दिख रहा है, क्या ये बैलेंस है या नहीं? क्या मैं ऐसा बोलूं क्या ये रेशियो बैलेंस है? हमने क्या कंसेप्ट देखा था कि इन दोनों का डिफरेंस सेम आना चाहिए, देखा था या कि नहीं? हमने क्या कंसेप्ट देखा था? इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का डिफरेंस सेम आना चाहिए, आना चाहिए कि नहीं? इसका मतलब ये रेशियो बैलेंस नहीं है, ये रेशियो बैलेंस नहीं है, बिल्कुल। तो ऐसे कंडीशन में क्या करते हैं, रेशियो बैलेंस कर लेते हैं। कैसे करते हैं? ऊपर वाले का डिफरेंस फोर और वन का डिफरेंस थ्री और इसका डिफरेंस दैट इज सेवन। मैं यहां लिख रहा हूं, दोबारा सीधा कर देते हैं, सेवन की मल्टीप्लाई ये हो जाएगा, सेवन की मल्टीप्लाई ये हो जाएगा सेवन, सेवन की मल्टीप्लाई सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन की मल्टीप्लाई सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो थ्री की मल्टीप्लाई थ्री थ्री जा नाइन, थ्री की मल्टीप्लाई थर्टी। देखिए बैलेंस हो गया, it will become balance automatic. देखिए अट्ठाईस और तीस का डिफरेंस दो, सात और नौ का डिफरेंस दो, और एक्चुअल में दोनों का डिफरेंस दो साल। ये प्रेजेंट ईयर है, टू ईयर है, तो टू एक्चुअल में किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, दो साल को। कितना टाइम्स है, one times. It is clear और not, it is clear और नॉट। प्रेजेंट एज पूछी, अगर पूछे सन भाई साहब कितने साल के हैं, पुत्र जी कितने साल का है, सात साल का। अगर पूछे पिताजी कितने साल के हैं, वन टाइम पैंतीस साल के। अगर पूछे माता जी कितने साल की हैं, that is twenty eight year. It is clear now. फटाफट कमेंट करो, किस किस को डाउट है मुझे फटाफट कमेंट चाहिए। एक्स के बिना लाइफ अच्छी है sir, <laughs> सो डोंट यूज वेरिएबल। <laughs> भाई विकास तिवारी बिल्कुल परफेक्ट बोल रहे हैं, बिल्कुल भाई, जितना ज्यादा जितना हो सके एक्स पर कम डिपेंड रहो, नहीं तो आगे जाके फ्यूचर में बड़ी ज्यादा नुकसान भरपाई करनी पड़ सकती है। सेल्फ डिपेंड ज्यादा। आइए क्वेश्चन आगे चलते हैं, थोड़ा सा आगे देखते हैं और क्वेश्चन कैसे होगा, निकाले फटाफट। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा question. The present of Ram and Shyam, option देख लो, मैं एक बार ऑप्शन को यहां लिख देता हूं, ऑप्शन डिस्टर्ब कर रहे हैं इसके। Yes sir clear, very good. Sonu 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 Singh, very very good evening. Anjali sir can you repeat sir? हाँ अंजलि, अब हम रिपीट कर देंगे बच्चा, इसको इससे देख लेंगे अंजलि, इससे रिपीट हो जाएगा। वंदना, आइए भाई फटाफट स्टार्ट करते हैं। Number one, the ratio of the, Anjali यहां से देखना, अगर भाई जिसको भी बच्चे को क्लियर नहीं हुआ यहां से समझना, आपको यहां क्लियर होगा। मैं चाहूंगा एक बार खुद निकालो, एक बार खुद निकालिए, एक बार खुद निकालिए, इसको खुद सॉल्व करिए, एक बार खुद सॉल्व करिए। Number one, the ratio of the present age of, the ratio of the, the ratio of the, खुद सॉल्व करिए एक बार, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको धीरे धीरे। The ratio of the present age of, the ratio of the present age of, present age किसका, Ram and Shyam is three ratio two. Ram और श्याम की प्रेजेंट एज तीन अनुपात दो है, राम और श्याम की प्रेजेंट एज तीन अनुपात दो है। And the ratio of age of Shyam and Mohan, Shyam और मोहन की पांच दो अनुपात पांच है। And after two year the ratio of the Ram and Mohan is four ratio six, दो साल के बाद इतना होगा। The present age of all person, sum of all person, sum of, find the sum of all person, find the present age कर दें, find the sum of present age of all person. कुछ ना कुछ तो देगा वो, कौन सी एज का सम पूछे, खुद निकालिए, खुद करो फाइंड। मैंने जानबूझ के ऑप्शन हटाया, मुझे यहाँ स्पेस चाहिए था, कोई प्रॉब्लम नहीं है वो तो खुद करिए फाइंड, खुद निकालिए, देखते हैं कौन सही आंसर निकालता है। राइट आंसर निकालिए फटाफट, कितना होगा राइट आंसर, कितना होगा? मुझे समझ नहीं आया है, आया तो आंसर कैसे दो? <laughs> आंसर कोई बात नहीं शालू, आंसर आएगा धीरे धीरे, थोड़ा सा कंसिस्टेंसी रखिए, थोड़ा सा लेट मत हुआ करो बस, है ना बच्चा। होता क्या लेट होने से, होता क्या है, लेट होने से थोड़ा सा भी आप लेट हुए तो प्रॉब्लम ये हो जाती है कि बेसिक चीजें निकल जाती हैं।
तो बेसिक चीजें निकल जाती हैं। और ये क्वांट है, इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, और खासकर जिनका थोड़ा सा टच नहीं हो, टच हो अगर आप मैथ्स बैकग्राउंड के तो आप एकदम से, जैसे है ना, आप घर से दो मिनट लेट निकले और अगर आप पैदल जा रहे हैं और आपको ट्रेन को पकड़ना है, या तो आप स्कूटी से हो, या तो आपकी स्कूटी की स्पीड हो, या कम से कम बाइक हो, कार हो तो और बच्चा, तो, तो आप जाके पकड़ लेंगे लपक के, और थोड़ा सा भी आप लेट हुए बस फिर तो भाई पैदल चल चल के, तो लेट बिल्कुल नहीं होना। आइए, the ratio of this Ram and Shyam, मैं एक बार हर क्वेश्चन को, जिसको जो भी पहले वाला जिसको क्लियर नहीं हुआ मैं दोबारा करा रहा हूं इसको डिटेल में, जिसको पहले वाला क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ मैं फिर दोबारा बता रहा हूं डिटेल में, जिसको पहले वाला क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ मैं फिर बता रहा हूं डिटेल में। राम जी और श्याम, श्याम जी दोनों की जो एज है का रेशियो है वो है three ratio two, three ratio two. Shyam और मोहन का रेशियो दे रखा है टू रेशियो फाइव, श्याम और मोहन का रेशियो दे रखा है, मोहन का है टू रेशियो फाइव, श्याम और मोहन टू रेशियो फाइव। पहली बात तो खुद ही क्लियर है, जब कॉमन ही होता है तो ये कुछ चीजें इसमें बेसिक रेशियो सी हैं, वो आपको क्लैरिटी हो जाएगी जब आगे पढ़ेंगे आप, जब आप आगे पढ़ेंगे आपको खुद ही क्लैरिटी हो जाएगी। Number one, point number one, sir slow समझाएं, बिल्कुल जनरल नॉलेज बिल्कुल स्लो समझाएंगे भाई, अब हम स्लो समझाएंगे। नॉलेज इन जनरल कह रहे हैं सर स्लो समझाइए, मुझे लगा कि आपको ऐसा ना लगे कि हम ये पढ़ चुके हैं सर, क्योंकि काफी बच्चे ये रेशियो में पढ़ चुके हैं, तो जब मुझे ऐसा लगता है कि जो बच्चे पढ़ चुके हैं उनका कहीं टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि मेरे लिए आपका एक एक सेकंड की बहुत वैल्यू है, तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे स्लो थोड़े स्पीड से समझाना चाहिए, लेकिन अगर आप बोल रहे हैं तो मैं बिल्कुल स्लो समझाऊं। आइए तो दोस्तों क्वेश्चन करने के दो मेथड है। राम और श्याम का जो रेज एज का रेशियो है थ्री टू है, और दूसरा श्याम और मोहन, श्याम और मोहन का टू फाइव है। दो चीजें दोनों कॉमन है। अगर दो चीजें दोनों कॉमन होती हैं, अगर सेम डेटा कॉमन है, तो इसका मतलब इक्वेशन बैलेंस है। अगर फॉर एग्जांपल थोड़ी देख लें, एग्जांपल समझते हैं ताकि आपको क्लैरिटी हो। ये दो की जगह थोड़ा एग्जांपल, ये दो की जगह मान लीजिए, ये दो की जगह मान लीजिए थ्री होता और ये टू होता, ये थ्री होता ये टू, तब आप कहते हैं इक्वेशन बैलेंस नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि श्याम की एज थ्री भी है और सेकंड में श्याम की एज टू भी है। सर ऐसे कैसे पॉसिबल है, कैसे पॉसिबल है? तो आप बोलेंगे सर इक्वेशन बैलेंस नहीं है। तो इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए हम जानबूझ के यहां अगर टू है, यहां ऑटोमेटिक ये तो बैलेंस है, यहां भी टू है, तो हमें कुछ करना ही नहीं है, फिर तो क्वेश्चन आपका 90% हो ही गया। पहले बताइए इट इज क्लियर और नॉट? सर यहां भी टू है, यहां भी टू है, फिर तो कुछ करना ही नहीं। सर स्लोली स्लोली स्टूडेंट बोल रहे हैं पढ़ाने के लिए <laughs> तो आप बोलोगे ये हो गया थ्री, ये हो गया टू, ये हो गया फाइव। पहले बस इतना बताइए किसी स्टूडेंट को यहाँ इसमें कोई डाउट है क्या? किसी स्टूडेंट को इसमें कोई डाउट है क्या? मुझे कमेंट करो फटाफट।
किसी भी स्टूडेंट को इसमें कोई डाउट है क्या? बहुत बढ़िया। किसी भी स्टूडेंट को, ये जो चैनल है आपका ये बहुत प्यारा है, यहाँ पे बच्चे ये है कि मैं उनको कितना भी टफ पढ़ाऊं वो पढ़ लेते हैं, लेकिन जो हमारा सीयूटी वाला चैनल है वहां अगर उनके सामने लेवल बढ़ाएं थोड़ा सा, वो फिर वो कहते हैं सर बस लेवल बढ़ाते ही वो कहते हैं, और वो चाहते हैं कि बस क्वेश्चन स्पीड से चलते रहें। वो जब आप जानते हैं बच्चों वहां हम इतना रिपीट नहीं कर पाते हैं क्योंकि वहां बच्चे नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज्यादा होते हैं, फिर हमें देखना होता है कि बच्चा लाइव रहे जाए ना। आइए, सबको क्लैरिटी है भाई? किस किस को क्लियर नहीं है? सब क्लियर है। शालू आपको क्लियर नहीं है? आपने नो भेजा, बताइए क्या क्लैरिटी नहीं है? दिलकुश, लास्ट टाइम आपने फिल किया था फिगर को, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आइए आइए आइए। नंबर वन, बहुत प्यारा बात बताई, नॉलेज इन जनरल ने बहुत ही अच्छी बात बताई, ये मैं चाह रहा था आप पूछें। नॉलेज इन जनरल ने बहुत अच्छी बात बोली, आपने बोला था लास्ट टाइम आपने एरो मेथड लगाया था तो इस बार क्यों नहीं लगा सकते हैं? मैं लगा के दिखा रहा हूं, लेकिन अगर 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 ये दोनों डेटा सेम है, इसका मतलब इक्वेशन बैलेंस है, no need to fill, no need to use the arrow method. लेकिन फिर भी किसी ने कहा सर हमें ये सब नहीं पता, हमें तो इतना पता लगाना है तो लगाना है। लो सर टू यहां लिख देते हैं, टू यहां लिख देते हैं, हमें सर इतना नहीं पता, हमें तो इतना पता लगाना है तो लगाना है। थ्री टू जा थ्री टू जा सिक्स, टू टू जा फोर, फाइव टू जा टेन। बताइए हाँ या ना, बताइए हाँ या ना, कमेंट करो फटाफट। किस किस को? Sorry for Ritika, Ritika late नहीं होना है भाई, लेट बिल्कुल नहीं होना है। सिक्स फोर टेन, पहले बताइए कितना क्लियर है भाई। जो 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 इस वाले इस वाले ग्रुप में नहीं है, एक बार फटाफट ज्वाइन कर लेना इसको, क्वांट फॉर लॉ एग्जाम वाले, ठीक है। जो भी इस ग्रुप में नहीं है क्वांट फॉर लॉ एग्जाम, इसको ज्वाइन कर लेना, वहां आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। सर वो सब नाम सिर्फ शायरी पढ़ते हैं सर, वहाँ वहां सब ना सिर्फ शायरी पढ़ते हैं। <laughs> वो चालू करिए, वो बैच केवल शायरी पढ़ता है, दिल खुश है वो। <laughs> आइए, तो ये वाला ध्यान है ना, इसको ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम पर सर्च करो तो मिल जाएगा खुद ही, ठीक है ना, आपको सारी इंफॉर्मेशन। तो भाई अगर एक स्टूडेंट कहते हैं सर आपने वहां तो क्या है एरो मेथड यूज किया था, वहां तो बैलेंस किया था, यहां भी करो ना, कर देते हैं भाई साहब। हमने यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई, लेकिन जैसे ही आप सिंप्लीफाई करोगे सिक्स फोर टेन में बैलेंस कॉमन बताइए क्या है, what is the common number between the six four ten में कॉमन बताइए क्या है, सिक्स फोर टेन टेन में कॉमन कितना है, छह चार दस में कॉमन कितना है, छह चार दस में कॉमन कितना है, छह चार दस में कॉमन कितना है, कॉमन कॉमन डिजिट सिक्स फोर टेन में कॉमन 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 देखते हैं। और आपके लिए बहुत जल्दी हमने, मैं आपको दोपहर में बताया था, अभी दोबारा इन्फॉर्म कर दूं, बहुत बढ़िया। वंदना कहाँ से हो? एक बार एक मैंने आपको दोपहर में बताया था, बिल्कुल कॉमन करिए, हमने एक बार दोबारा बता दूं, हम मैं आपके लिए एक शॉर्ट सीरीज लागू करने स्टार्ट करने जा रहे हैं सीयूटी पर भी और CLAT पर भी, जिसमें हम स्लॉट स्लॉट शॉर्ट में कंसेप्ट बताएंगे, शॉर्ट शॉर्ट कंसेप्ट, मतलब वो रिवीजन के बहुत काम आने वाला है। मान लीजिए जैसे इसका कंसेप्ट शॉर्ट में, क्योंकि आप जानते हैं शॉर्ट केवल 59 सेकंड का होता है, 59 सेकंड से ऊपर वो शॉर्ट नहीं रहता, तो हम बहुत जल्दी लाने वाले हैं और उसके कल से आपको पूरे शॉर्ट मिलेंगे और कंसेप्ट पूरी उसकी प्लेलिस्ट बन जाएगी अलग। तो आप बोलोगे टू कॉमन है, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, इट इज क्लियर और नॉट? थ्री टू फाइव, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, बताइए इट इज क्लियर और नॉट? कमेंट करो फटाफट, इट इज क्लियर और नॉट? तो वही तो आना था। देखिए अब जो कह रहा था कॉमन क्यों नहीं लिया, जो कह रहा था रिपीट करो, देखिए थ्री थ्री टू फाइव वही आना था, इसका कुछ फायदा नहीं हुआ। तो आ जब हमें वही आना है तो हम इसको क्यों लिखें, हम इसको सीधा ऐसे ना लिखें। जब थ्री टू फाइव ही आना था, जब थ्री टू फाइव ही आना था तो मैं लिखता हूं three ratio two ratio five, it is clear और फटाफट कमेंट करिए। लेकिन यह है राम श्याम और मोहन का, दो साल के बाद राम और मोहन की एज का रेशियो दे रखा है फोर सिक्स। अलग पेज पर लिख लें, राम श्याम मोहन, राम श्याम मोहन थ्री टू फाइव, ये थ्री है, ये टू है, ये फाइव है, ये थ्री है, ये टू है, फाइव है। और उधर है दो साल के बाद है राम और मोहन की चार छह, राम ये है, मोहन ये है, चार छह, ये दो साल के बाद है। और ये कितना है, ये प्रेजेंट एज है, प्रेजेंट एज, और ये है दो साल के बाद, टू ईयर आफ्टर, ये है दो साल के बाद, टू ईयर आफ्टर। बताइए किस किस को क्लियर नहीं है, फटाफट कमेंट करो, किस किस को क्लियर नहीं है, फटाफट कमेंट चाहिए। सर मेरा नाम मैं लास्ट में आया है तो उसको दिल को रेडी करिए, रीड करिए। <laughs> ओके ओके क्लियर है ये बात, बताइए फटाफट, क्लियर है ये? तो आप बोलेंगे सर इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से देखिए, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है वन, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना वन, क्लियर है? दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है वन वन, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है वन। तो आप बोलेंगे अगर डिफरेंस वन है तो यहाँ ऑटोमेटिक बैलेंस है, तो वन किसको रिप्रेजेंट करेगा, टू ईयर को। कितना टाइम्स हो गया, टू टाइम्स। प्रेजेंट एज पूछी है तो इसका two time that is six year, इसका present age two time that is four year, इसका two time that is ten year. Comment करो फटाफट, it is right और नॉट, कमेंट करो। Hello Satyam Kashyap, hello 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 hello. चलिए भाई फटाफट बताइए इट इज क्लियर और नॉट, किस किस को क्लियर नहीं है वो मुझे फटाफट कमेंट करो। क्या ये सबको क्लियर हो गया? क्या ये कंसेप्ट सबको क्लियर हो गया? मुझे फटाफट बताइए, क्या ये कंसेप्ट सबको क्लियर है? किसी को कोई डाउट?
किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? एक बार फटाफट कमेंट करो। आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें, निकालिए, निकालो। कुछ क्वेश्चन मिक्स में देखेंगे। अब हम, अब हमारा कुछ भी कंसेप्ट नहीं बचा है, कंसेप्ट नया कुछ भी नहीं बचा है, केवल इतना है। अब हम क्या करते हैं, नया चैप्टर तो स्टार्ट नहीं करेंगे, अब हम थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हैं। अब हम प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन लेते हैं, फटाफट आंसर निकाले फटाफट, कितना होगा सर? ये जो रेड से लिखा है वो रिपीट कर दीजिए, नॉलेज जनरल, बिल्कुल रेड कर देते हैं भैया, जो रेड से लिखा है उसको रिपीट कर देते हैं। ध्यान से देखिए, नंबर वन मैंने ये बोला नॉलेज इज जनरल समझिए, नॉलेज इज जनरल समझिए, जो रेड से लिखा है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस है वन, इन दोनों के बीच में डिफरेंस है वन, इन दोनों के बीच में डिफरेंस है वन, और इन दोनों के बीच में डिफरेंस है वन। जब डिफरेंस वन वन है इसका मीन्स दैट इज बैलेंस है वो। जब डिफरेंस वन है इसका मतलब वो बैलेंस है, और जब बैलेंस है, जब ऑटोमेटिक बैलेंस है तो फिर मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। अगर बैलेंस नहीं होते तो मल्टीप्लाई करते। और आप बोलेंगे सर ये भी वन है, ये भी वन है, बैलेंस है, तो वन जो है एक्चुअल में डिफरेंस है, जबकि प्रेजेंट एज और दो साल के बीच में डिफरेंस होता है दो साल, होता है कि नहीं? तो कितना टाइम्स है? टू टाइम्स है, टू टाइम्स। इसका मतलब हर चीज टू टाइम्स कर दो। <laughs> इसका मतलब हर चीज टू टाइम्स कर दो। पहले बताइए इट इज क्लियर और नॉट, हाँ या ना, कंफर्म है कि नहीं? पहले बताइए इट इज क्लियर और नॉट, किस किस को क्लियर नहीं है, कंफर्म नहीं है? नंबर वन। चलो फिर आगे चलते हैं फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन निकालिए। <laughs> निकालिए आगे बढ़ो। यहाँ आइए भाई, उधर उधर बात मत करिए, पहले इधर पढ़ाई करिए, बाद में वहां बात होगी, है ना। ये आराम से क्वेश्चन निकालिए इधर, पहले इधर बातें पढ़ाई, फिर बाद में बातें, बातें बातें सब बाद में, बातें बातें सब बाद में, पहले पढ़ाई करनी है। कंफर्म है? किसी को कोई डाउट हो तो कमेंट करो। निकालो फटाफट आंसर। द तीस साल पहले, थर्टी ईयर एगो, तीस साल पहले, the ratio of the ages of A and B, A और बी की एज के रेशियो तीन अनुपात पांच था। खुद निकालो, खुद करो ट्राई, एक बार खुद करिए ट्राई। तीस साल पहले, थर्टी ईयर एगो, तीस साल पहले ए और बी की एज का रेशियो था तीन अनुपात पांच था। तीस साल पहले है भाई सब, मैं यहां लिख रहा हूं, क्वेश्चन आसान है भाई। कल मैं दोबारा बता दूं, कल का बेसिक कंसेप्ट वाली क्लास बिल्कुल मिस नहीं करेगा कोई। कल बेसिक कंसेप्ट कराया जाएगा, कोई भी क्लास को मिस नहीं करेगा। कल बेसिक कंसेप्ट करेंगे, कोई भी क्लास को मिस नहीं करेगा। पार्टनरशिप शुरू करेंगे कल। आज का टॉपिक बहुत ही जबरदस्त तरीके से हमने तीन क्लासों में फाइनल कर दिया।
आज आ, अब हम कल से शुरू करने वाले हैं पार्टनरशिप, साझेदारी, कैसे पार्टनरशिप होती है, बिजनेस कैसे होता है, क्वेश्चन इस पे आ सकता है। बुक में कई जगह रेशियो प्रोपोर्शन और परसेंटेज में ये क्वेश्चन दिए होते हैं। कई बार problems on age को सेपरेट नहीं देता वो, कई कई बार इनको वो एवरेज में दे देता है या रेशियो एंड प्रोपोर्शन में या पार्टनरशिप में दे देता है, परसेंटेज में। पार्टनरशिप वाले क्वेश्चन भी कई बार वो रेशियो प्रोपोर्शन में दे देता है, तो हमें उससे कोई मतलब नहीं, हम सेपरेट सेपरेट चैप्टर पढ़ेंगे जिससे कंसेप्ट सारे क्रिस्टल क्लियर हो जाए। आइए, तो मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली क्लास मिस कर देते हैं ना बच्चों, फिर समझने में बहुत प्रॉब्लम होने लगती है, फिर साइकोलॉजिकली मन में बैठ जाता है, यार पता नहीं यार क्या पढ़ाया होगा, पता नहीं कौन सा ब्रह्मास्त्र दे दिया होगा सर ने, कल कल मैंने क्लास मिस कर दी और इस वजह से आज समझ में नहीं आ रहा, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता। दूसरा बात, जो सीयूटी वाले बच्चे हैं, जो हमारे यहाँ के बच्चे हैं सीयूटी पर आते हैं, बिल्कुल आइए बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर जी पार्टनरशिप में साथ रहेंगे। <laughs> बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। आप जो काफी बच्चे सीयूटी पर भी आते हैं, हम सीयूटी पर भी देखते हैं, आपको बहुत बहुत स्वागत। लेकिन कुछ टॉपिक अगर आपको सीयूटी का पेपर हुआ तो आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है। अगर law entrance exam CUET के थ्रू होने लगा, सुनने में आ रहा है, चांस है वो आगे क्लैरिटी मिलेगी, तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। फिर आपको सीयूटी के हिसाब से एडवांस में आपको अलजेब्रा पढ़ना पड़ेगा, आपको ज्योमेट्री पढ़नी पड़ेगी, आपको आपको मेंसुरेशन और आपको ट्रिग्नोमेट्री पढ़नी पड़ेगी, अगर हुआ तो। नहीं हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है दोस्तों, आ जाइए क्वेश्चन पढ़ते हैं आगे फटाफट। तीस साल पहले ए और बी की एज का थ्री फाइव, पच्चीस साल आफ्टर ट्वेंटी फाइव ईयर, पच्चीस साल के बाद रेशियो था seven ratio eight, seven ratio eight, पच्चीस साल के बाद वही चीज है, कुछ भी नया नहीं है। तो आप सिंपल सिंपल सा समझिए, तीन और सात का डिफरेंस कितना हो गया चार, पांच और आठ का डिफरेंस कितना हो गया तीन। क्या ये बैलेंस है? क्या आप बोलेंगे रेशियो बैलेंस है? आप बोलेंगे नहीं सर, रेशियो बैलेंस नहीं है, रेशियो बैलेंस नहीं है। पहला पॉइंट बताइए, क्या ये रेशियो बैलेंस है? बिल्कुल भी बैलेंस नहीं है। थोड़ा सा और ऊपर कर दें, ये तो ऊपर जा ही नहीं रहा। ठीक है, आइए, तो आप बोलेंगे सर रेशियो बैलेंस नहीं है, और रेशियो बैलेंस नहीं है तो क्या करते हैं, इन दोनों का डिफरेंस फोर और थ्री, तो मैं इसको रफ करता हूं, यहाँ फोर आ रहा है, यहाँ थ्री, सेम आना चाहिए। यहाँ कितना डिफरेंस आ रहा है टू, यहाँ कितना डिफरेंस आ रहा है वन। पहले फटाफट कमेंट करो, इट इज क्लियर और नॉट, क्लियर और नॉट, हाँ या ना, किस किस को डाउट है कमेंट करो। तो आप बोलोगे जब टू की मल्टीप्लाई यहाँ होगी, टू की मल्टीप्लाई यहाँ होगी, टू की मल्टीप्लाई यहाँ होगी, वन की मल्टीप्लाई यहाँ होगी, वन की मल्टीप्लाई, भाई ये ये लास्ट क्लास में कर चुके हैं हम, ये जो भी मैं आपको बता रहा हूं ये सब लास्ट क्लास में कर चुके हैं, हाँ या ना, पहले फटाफट कमेंट करो। ये लास्ट क्लास में हम कर चुके हैं जो भी मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं। भैया किस किस को क्लियर नहीं है फटाफट कमेंट करिए।
ये जो भी मैं डिस्कस कर रहा हूं हम लास्ट क्लास में अच्छे से कर चुके हैं, बताइए किया है या नहीं? जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं हम लास्ट क्लास में अच्छे से कर चुके हैं। ये अब आगे आपको खुद बताना था, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं थी, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं थी, ये आप खुद निकाल सकते थे। आइए थ्री वन जा थ्री, मैं ये बार लिख लेता हूं, ये ए है और ये बी है। थ्री वन जा थ्री, फाइव वन जा फाइव, सेवन टू जा फोर्टीन, एट टू जा सिक्सटीन। करेक्ट और नॉट? अरे करेक्ट और नॉट, कमेंट करो। बजट भी आ गया भाई, गवर्नमेंट ने बजट भी पेश कर दिया अब तो। तो आप बोलोगे देखो इनका डिफरेंस कितना है इलेवन, इनका डिफरेंस कितना इलेवन। अब मुझे कोई इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताएगा? तीस साल पहले की कहानी और पच्चीस साल बाद की कहानी, कोई मुझे इन दोनों का डिफरेंस बताएगा कितना है? तीस साल पहले की कहानी और पच्चीस साल बाद की कहानी, कोई मुझे इन दोनों का डिफरेंस बता दो कितना है। तीस साल पहले की कहानी और पच्चीस साल बाद की कहानी, तीस साल पहले की कहानी और पच्चीस साल बाद की कहानी, तीस साल पहले की कहानी और पच्चीस साल बाद की कहानी, कोई मुझे इन दोनों का डिफरेंस बताएगा कितना है? थर्टी ईयर, तीस साल पहले की कहानी और पच्चीस साल बाद। मैं जानता हूं, जानना चाहूंगा इनका डिफरेंस कितना है। ये है, ये जो एज है थर्टी ईयर्स एगो है, और ये जो बहुत बढ़िया, वंदना ने परफेक्ट आंसर बताया भाई, वंदना का आंसर परफेक्ट है। किसी को डाउट तो नहीं है फिफ्टी फाइव में? किसी को ऐसा तो नहीं लग रहा डिफरेंस सर पांच फाइव ईयर होगा, फाइव तो नहीं लग रहा भैया, किसी को फाइव तो नहीं लग रहा। ये एगो का है, मैंने बताया था एगो के लिए कौन सा साइन लगाते हैं, माइनस, आफ्टर के लिए कौन सा साइन लगाते हैं, प्लस, बताया था या नहीं? तो ये 55 एज है। तो 11 जो है, 11 कहाँ है? ये 11 है, ये वाला 11, ये वाला 11, दोनों का डिफरेंस एक्चुअल में रिप्रेजेंट कर रहा है 55 ईयर को। कितना टाइम्स हो गया? 5 टाइम्स। तो पूछा है, क्वेश्चन में पूछा गया उनकी 6 साल पहले एज क्या होगी, 6 साल पहले एज का सम पूछा है, 6 साल पहले एज का sum, find the sum of the ages before six year. 6 साल पहले जब भी आपको निकालना हो तो सबसे पहले आपको आना पड़ेगा। देखो ये कितने साल पहले है, तीस साल पहले। अगर मैं इसमें मल्टीप्लाई करता हूं तो जो मेरे पास आएगा वो छह साल पहले का नहीं आएगा, तीस साल पहले। तो मुझे तीस साल नहीं जाना, छह साल, मतलब कितना और आगे चले जाए, मतलब कितना इसमें ऐड करना पड़ेगा, फोर्टीन। जब मैं फोर्टीन ऐड करूंगा दोनों में, तो इसका मतलब अगर मैं यहां को ऐड करूं, कलर चेंज करते हैं, इसका फाइव टाइम्स कर दूं तो आप बोलोगे एक ही एज थी पंद्रह साल, और इसका भी फाइव टाइम्स कर दूं तो इसकी एज हो गई पच्चीस साल। तो पंद्रह और पच्चीस अगर मैं जोड़ दूं, ये हो गई फिफ्टीन प्लस के ट्वेंटी फाइव, बीस, तीस और ये चालीस है। लेकिन ये है तीस साल पहले की सम, ये तीस साल पहले, जो पूछा है छह साल पहले, कितना ऐड करना, फोर्टीन, फोर्टीन और फोर्टीन ट्वेंटी एट। जब आप ट्वेंटी एट माइनस कर दोगे, ten minus eight two, twelve year. Note करो फटाफट, यस और नॉट. किसको डाउट है फटाफट कमेंट करो, किसको डाउट है फटाफट कमेंट करिए, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया छह साल पहले, छह साल पहले, ना कि उसने तीस साल पहले दे रखा है, उसने तीस साल पहले पूछा, छह साल पहले। पहले बताइए फटाफट, इट इज क्लियर और नॉट. किस किस को क्लैरिटी नहीं है इस कंसेप्ट में, किस किस को, किस किस को, किस किस को क्लैरिटी नहीं है, मुझे फटाफट कमेंट कर दो। और मैं चाहूंगा ऐसा एक क्वेश्चन आप मुझे खुद बताएं।
निकालिए, खुद निकालो, ऐसा एक क्वेश्चन खुद निकालेंगे अपने आप, बहुत आसान है, कोई ऐसा नहीं है जो नहीं समझ, समझ सकते आप, बहुत इजी है, बहुत इजी है, बहुत आसान है, बहुत आसान है, आप आराम से समझ सकते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि समझ ना सको, बहुत आसान से खुद ही सॉल्व कर सकते हो, खुद खुद सॉल्व कर सकते हो इस क्वेश्चन को इजीली। रिपीट सर, रिपीट करना है क्या क्वेश्चन को? अच्छा इस क्वेश्चन को कर लेते हैं, इससे रिपीट हो जाएगा। अ, कौशल, इससे क्लैरिटी हो जाएगी बच्चा। शिवम पांडे बिल्कुल, hello hello sir, Shivam hello. इस क्वेश्चन से क्लैरिटी हो जाएगी आपको, इस क्वेश्चन से क्लैरिटी हो जाएगी, इसको कर लेते हैं, उससे सारी क्लैरिटी हो जाएगी, ठीक है। बोलो, करो, फाइंड करो खुद। सर माइनस चौबीस करेंगे ना, आइए देखते हैं नंबर वन, छह साल पहले तो चौदह चौदह अट्ठाईस, नहीं चौबीस नहीं करेंगे, नहीं नहीं वंदना चौबीस नहीं माइनस करेंगे। देखो वंदना कितने साल पुरानी कहानी है ये, तीस साल पहले। अगर मैं बोलूं आज आप यहां हैं प्रेजेंट एज, तो तीस साल पहले जब आप जाएंगे तो यहां है तीस साल पहले, अगर यहां एक्स एज है, यहां एक्स माइनस थर्टी हुई या नहीं, लेकिन है तीस नहीं जाना, छह साल पहले, केवल सिक्स ईयर आफ्टर, इसका मतलब यहां के कितने साल बाद, चौबीस साल बाद, हाँ या ना? हमने तो और ज्यादा माइनस करना था, हमने तो गलत कर दिया आई थिंक। छह साल के पहले उसकी एज क्या होगी, चौबीस माइनस नहीं करेंगे, ज्यादा माइनस करेंगे, क्योंकि ये जो एज है ये आज है, तीस साल पहले उसकी एज ये थी, छह साल पहले मतलब ये जो एज आई है इसमें कितना और कितने और ऐड करना पड़ेगा, सोचो आप भाई। आज कोई पचास साल का है तो तीस साल पहले बीस साल का था, लेकिन मैंने कहा तीस साल पहले, मैं बताऊं छह साल पहले कितने का था, या के छह साल पहले या इसके इस, इसके चौबीस साल बाद, एक ही तो बात हो गई, वो फोर्टी फोर इयर्स का था कि नहीं, तो मुझे हमने गलत करी, माइनस नहीं करेंगे, हमें ट्वेंटी फोर ऐड करना था, ट्वेंटी फोर ऐड करना था, है कि नहीं? दोबारा देखो एक बार, दोबारा देखो, ट्वेंटी फोर ऐड करना था भाई। ये बात समझ में आई सबको? पहले दोबारा देखो, इस कंसेप्ट को समझते हैं, इस कंसेप्ट को समझो, ये थोड़ा कंसेप्चुअल वाला है, इसको समझिए। आज अगर मैं बोलता हूं, आज अगर मैं बोलता हूं, आज अगर मैं बोलता हूं कि किसी की प्रेजेंट एज, ध्यान से देखना, आज अगर मैं बोलता हूं प्रेजेंट एज किसी की पचास साल है, मान लो फिफ्टी ईयर है मान लीजिए, मान लीजिए मैंने कहा तीस साल पहले कितनी एज का था, तो आप बोलोगे थर्टी इयर्स एगो, तीस साल पहले कितनी एज का था, तो आप बोलोगे सर वो बीस साल का था, आपने तीस माइनस किया। लेकिन मैं पूछ रहा हूं छह साल पहले कितनी एज का था, तो आप इसमें से छह माइनस करोगे प्रेजेंट एज में से, लेकिन प्रेजेंट एज तो उस क्वेश्चन में दी नहीं थी, उसमें तो पहले की एज की थी। तो जब आप छह माइनस करोगे ये आ जाएगा फोर्टी फोर, या इसमें छह माइनस करो या इसमें तीस में से छह गया चौबीस, ट्वेंटी फोर ऐड करो, एक ही तो बात है। तो अगर आप पहले ऑलरेडी पीछे हैं, या तो चौबीस उसमें ऐड कर दें या प्रेजेंट में से माइनस कर दें, प्रेजेंट दी नहीं थी तो हमने एक मिस्टेक कर दी, हमें यह माइनस प्लस, ये जो आई है ये तीस साल पहले की एज है, तीस साल पहले एज का सम था फोर्टी फोर, छह माइनस करेंगे फोर्टीन, चौबीस इसका, चौबीस इसका, अड़तालीस माइनस प्लस करना था, तो आप बोलोगे इससे पहले एज क्या थी, that is the four four eight, four four eight, four four eight, eighty eight year, ये होगा राइट आंसर। अब आया सही आंसर। कौशल प्लस ट्वेंटी फोर दोनों का करेंगे, दोनों का करेंगे, दोनों की एज में पीछे जाना है, प्लस ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेंटी फोर दोनों की एज में जाना पड़ेगा, ट्वेंटी फोर ए की भी ट्वेंटी फोर बी की भी, टोटल फोर्टी एट पीछे जाएंगे। पहले बताओ it is clear और not, it is clear और नॉट, कमेंट करो फटाफट। चलो सारा क्लैरिटी आ जाएगी इस क्वेश्चन से, इससे कर लेते हैं, उससे क्लैरिटी हो जाएगी, इससे क्वेश्चन से सारी क्लैरिटी आ जाएगी, जिसको भी क्लैरिटी नहीं है, जिसको भी क्लैरिटी नहीं है इस क्वेश्चन से सारी क्लैरिटी आ जाएगी। निकालिए फटाफट, निकालिए भैया, खुद करो इसको फाइंड, खुद निकालिए इसको, सारी क्लैरिटी आ जाएगी इस क्वेश्चन से, जिसको भी क्लैरिटी नहीं है इसमें, खुद करिए फाइंड, निकालो। The ratio of the age of Salman and Shahrukh, लो भाई साहब हम सलमान और शाहरुख खान दोनों को ले आए, सलमान और शाहरुख दोनों को ले आए। The ratio of the age of Salman and Shahrukh five years ago was three ratio one, पांच साल पहले उनकी एज का रेशियो तीन अनुपात एक था। And the ratio of their ages after five year, पांच साल के बाद उनकी एज का रेशियो टू रेशियो वन होगा। हाँ बिल्कुल। The present age of both, दोनों की वर्तमान आयु बतानी कितनी है, फटाफट निकालिए, दोनों की वर्तमान आयु कितनी है। बिल्कुल कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर होगा, टेंशन ना लो। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे भेज भी सकते हैं उस पर, हमारे उस पर भी, अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप उस पर सेंड भी कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, अगर आपको कोई डाउट हो आप मुझे भेज भी सकते हैं, वहां पे स्टूडेंट भी अपने डिस्कस करते रहते हैं, उन, वो भी क्लियर कर देंगे, फिर भी ना हो तो मैं क्लियर कर दूंगा, है कि नहीं। कौन फुल ना एग्जाम पे, वेरी गुड सुरेंद्र, वाह भाई आप आंसर निकाल चुके हैं भाई साहब। गुरुजी आपकी आ, प्रेरणा कौन है जो आ, आप निरंतर बच्चों को पढ़ाते ही थकते हैं, <laughs> थकते नहीं है यार। <laughs> या <laughs> प्रेरणा बच्चों यही है कि अच्छा लगता है यार बच्चों से सब पढ़ाना। फिर सही बात बताऊं, आ, क्या कहते हैं मेरी आ, जिसको बोलते हैं ना, आ, क्या बोलते हैं जिसको, मुझे बहुत अच्छा लगता है पढ़ाना बच्चों से, बच्चों के साथ पढ़ाना, बातें करना, डिस्कस करना और हर चीज अच्छे से कंसेप्चुअल बताना। और जब तक लेकिन तब ये, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम आती है, फिर टीचर को वही बच्चे अच्छे लगते हैं जो उसके साथ उतनी मेहनत कर रहे हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे, संडे संडे को हमारी सुबह डाउट, सुबह आप अगर कोई देखो, आप जो पेड वाला बच्चा है, जो पेड वाला सीयूटी का बच्चा है, जो पेड वाला वो समझ सकता है रीजन, रीजन आप बिलीव नहीं करेंगे, कभी-कभी संडे के दिन ऐसा होता है बच्चों, आप सच में बिलीव नहीं करेंगे, कभी-कभी संडे के दिन ऐसा होता है सुबह साढ़े नौ से या नौ बजे से क्लास होती है, नौ से ग्यारह डेल्टा बैच में, उसके बाद आधे पंद्रह मिनट आधे घंटे का गया, फिर साढ़े ग्यारह से डेढ़ दो बजे तक समर्थ बैच में, पेड में, पेड वाला बैच है वो वाईटी पे नहीं, उसके बाद वाईटी पे चलती है साढ़े बारह से साढ़े तीन, उसके बाद फिर दूसरे आपका निपुण बैच में, तो सुबह नौ से रात के नौ भी बज जाते हैं कभी-कभी। तो लेकिन ये वाईटी वालों को तो नहीं पता चल पाएगा क्योंकि पेड, लेकिन जो पेड वाला बच्चा होता है उसको दिख जाता है कि हाँ सर। तो अच्छा लगता है मेहनत करना बच्चों के साथ यार। हम चाहते हैं कि आपको हम अपनी तरफ से <laughs> बिल्कुल बच्चों, मुझे भी टाइम का पता नहीं चलता, मुझे भी। और एक्चुअल मैं सही बताऊं ना, ये जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं ये उतना इंटरेस्टिंग भी नहीं है। आपको मैं सही बताऊं, कुछ टॉपिक ऐसे हैं, मैं आपको रियलिटी बताऊं, जो सीयूटी वाले बैच में बच्चे हैं उनके साथ मुझे टॉपिक थोड़ा सा सेलेक्टिव लाने पड़ते हैं। सेलेक्टिव मतलब कि यार ये इंटरेस्टिंग है, यार ये इंटरेस्टिंग नहीं है। वहां थोड़े से हमारे बैकग्राउंड के नहीं होता उनका बैकग्राउंड उतना, लेकिन आपके यहाँ मुझे लाने में ये सोचना नहीं पड़ता। जैसे कल मैंने एक्स वाला क्वेश्चन कराया, वो आ, सरिता और सविता एज वाला एक्स वाला, तो अगर अगर वो क्वेश्चन अगर वो क्वेश्चन मैं सीयूटी में करा दूं या बहुत ज्यादा, तो बच्चे कहते हैं बस सर अब हमें नहीं करना इतना टफ। तो ये होता है बच्चों, आपका ये अच्छा है कि मैं आपको पढ़ाता हूं तो आप बहुत अच्छे से पढ़ उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, मना नहीं करते कि सर हम इतना लेवल नहीं पढ़ेंगे टफ। मैं कितना भी टफ करा देता हूं, मैं घबराता नहीं हूं आपकी क्लास में टफ कराते वक्त, और आप बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब भी कर लेते हो, डाइजेस्ट कर लेते हो। आपको इसका बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा बच्चों। अगर आप, मैं गारंटीड दे रहा हूं, आपने सी सेट के लिए कहीं भी प्रिपरेशन करी हो, आप जाना, पंजाबी गर्ल्स भी आई हैं भाई आज हमारे साथ, आपने सी सेट के लिए कहीं भी तैयारी करी हो बच्चों, आप जाना एक बार, एज जैसा चैप्टर सी सेट, आप बिलीव नहीं करेंगे, ये चैप्टर आपको सी सेट में भी मिलेगा, ये सी सेट में भी मिलेगा। सोचिए, इंडिया का सबसे बड़ा एग्जाम, वर्ल्ड का सबसे टफेस्ट एग्जामों में से एक है, सबसे टफेस्ट तो नहीं है, टफेस्ट एग्जामों में से एक है सी सेट। और वहाँ अगर आप किसी भी छोटे, छोटे मोटे क्या बड़े इंस्टीट्यूट में भी जाते हैं तो वो आपको ये चैप्टर एक घंटे में निपटा देते हैं। रीजन, क्योंकि उन पे लोड ज्यादा होता है, वो चाहते हैं कि ज्यादा पैसा बनाया जाए, कम से कम टीचर को, मतलब कम से कम लेक्चर देखे। लेकिन यहां देखिए हम तीन दिन है, तीसरा दिन में हमने लेक्चर, हम इसमें प्रैक्टिस भी बहुत अच्छे से तरीके से कर रहे हैं, हर कंसेप्ट को क्लियर भी हो रहे हैं, है कि नहीं? तो ये है बच्चों, तो ये बहुत अच्छी प्लेटफॉर्म है आपके लिए। और अगर आप इसके नोट्स बना लेते हैं तो फिर सोने पे सुहागा हो जाएगा। <laughs> नहीं, अगर आप इसके नोट्स बना लेते हैं तो फिर ये सोने पे सुहागा हो जाएगा बच्चों, फिर तो कुछ रहेगा ही नहीं, फिर तो ऐसा समझो सोने पे सुहागा है। अगर आपने इसके नोट्स और बना लिए तो that is the very dangerous point. अगर आपने नोट्स बना लिए फिर तो आप कभी भी मात नहीं खा सकते। वो नोट्स जब तक आपके पास रहेंगे, कोई भी अगर आपका ग्रेजुएशन भी करेंगे उसके बाद कोई भी एग्जाम देंगे बच्चों, आप कभी भी मात नहीं खाओगे। बस अपने नोट्स रिवाइज करो, खत्म। आइए चलिए, the ratio of the, the ratio of the, आगे बढ़ाते हैं इस चैप्टर को। The ratio of the ages of Salman and Shahrukh five years ago, पांच साल पहले, पांच साल पहले सलमान और शाहरुख, पांच साल पहले सलमान और शाहरुख की एज का रेशियो था थ्री रेशियो वन था। नंबर वन कितना है? Three ratio one. The ratio of their ages after five year, पांच साल के बाद, ये हम कर चुके हैं, कुछ भी बताने वाला बात नहीं है वैसे तो। रेशियो कितना होगा? Two ratio one, two ratio one है कि नहीं? तो पूछा गया, होता क्या बच्चों, थोड़ा सा मुझे बस ये रहता है कि आ, काफी बच्चे हमारे स्टूडेंट हैं, काफी बच्चे ऐसे हैं जिनका टच नहीं है, उनकी गलती नहीं है, लेकिन अब क्या करें, वो थोड़ा सा एडजस्ट नहीं हो पाते इजीली, वो इजीली एडजस्ट नहीं हो पाते, उन्हें थोड़ा सा टाइम लगता है। पंजाबी गर्ल्स, क्या आप हमारे साथ पहली बार आए हैं? पंजाबी गर्ल्स, क्या आप फर्स्ट टाइम आई हैं हमारे साथ? तो आप बोलेंगे सलमान और शाहरुख, तो हम सिंपल है, इन दोनों का एज का डिफरेंस कितना है आप ध्यान से देखिए, वन, और यहाँ कितना है जीरो, मींस ये बैलेंस नहीं है। और जब बैलेंस नहीं होता तो हमारा पहला स्टेप होता है इनको बैलेंस करना। कैसे करते हैं इनको बैलेंस, ध्यान से देखिए। नंबर वन, कैसे किया जाता है बैलेंस? सबसे बेस्ट मेथड होता है बैलेंस करने का, सबसे बेस्ट मेथड होगा। अगर ये बैलेंस नहीं है तो कैसे बैलेंस करेंगे? मैंने अभी बताया सबसा, तीन और एक का डिफरेंस दो और टू और वन का डिफरेंस वन। जब वन की मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो ऑटोमेटिक वन आएगा, जब टू की मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा फोर, और जब टू की मल्टीप्लाई करोगे हो जाएगा टू। यस और नॉट, कमेंट करो फटाफट।
बहुत बढ़िया। तो ये हो गया एक्चुअल में थ्री और ये हो गया फोर, डिफरेंस वन, ये हो गया वन, ये हो गया टू, डिफरेंस वन। तो वन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? पांच साल पहले और पांच साल बाद, दोनों का डिफरेंस कितना है? दस साल। पांच साल पहले पांच साल बाद, दोनों का डिफरेंस कितना है? दस साल। कितना गुना हो गया? दस गुना। हुआ या नहीं? हुआ या नहीं? पूछा कितना है? दोनों की वर्तमान एज। अब चाहे आप पांच साल एज एगो वाला यूज कर लो, चाहे आप पांच साल आफ्टर वाला यूज कर लो, जो आपकी इन्हें कहा पांच साल आप एगो वाला यूज कर लेते हैं, पांच पांच ऐड कर देंगे, तो इसकी फाइव टाइम्स टेन टाइम्स, तो ये होगा तीस साल, प्लस इसका भी टेन टाइम्स, टेन वन जा टेन, ये होगा टेन, थर्टी, टेन थर्टी और टेन फोर्टी। तो ये ये एज जो आई है ये पांच साल पहले की आई है। जब पांच साल पहले कोई चालीस साल का था तो आज पांच ऐड करेंगे और पांच ऐड उधर करेंगे तो चालीस और दस कितना हो गया? पचास साल। किसको डाउट है कमेंट करो फटाफट। पचास साल, फिफ्टी ईयर। किस किसको डाउट है कमेंट करिए। Vikas sir, I done all notes from the paid batch and also which you teach. बहुत बढ़िया, very good very good very good Vikas, very good, जबरदस्त। आपको खुद पता नहीं चलेगा कब आपकी क्वांट बिल्कुल इतनी खतरनाक तरीके से हो गई, बिल्कुल कब आपको पता नहीं चलेगा आपकी क्वांट वेरी डेंजरस होती जा रही है। आपको खुद ही बिलीव नहीं होगा, लेकिन अचानक से एक दिन लगेगा आपको वाओ, है कि नहीं। चलिए फिर एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और, निकालिए आंसर फटाफट, निकालिए निकालिए निकालिए। हुआ तो नहीं है, हुआ नहीं है। एक क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट लें, इसको लेते इसको लेते हैं, इसको लेते हैं, इसको लेते हैं। बस इसमें कुछ भी नहीं बचा, बस हम चैप्टर को फाइनल टच दे रहे हैं। फाइनल टच के बाद बहुत जल्दी हम स्टार्ट कर देंगे नया चैप्टर, है ना। फाइनल टच दे रहे हैं इसके बाद, सम नहीं निकालना है। अच्छा जो भी है, <laughs> हाँ भाई, अगर उसमें सम नहीं पूछा तो सम की जरूरत नहीं है ना, अगर सम नहीं पूछा तो अलग अलग निकल जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन है ये बच्चों, लास्ट क्वेश्चन है ये, last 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 question. तो अब मैं आपको आ, क्या कहते हैं, हम मैं आपको आपके लिए जो आ, हम ट्राई कर रहे हैं शॉर्ट्स की सीरीज लेके आने वाले हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, और बहुत ही जल्दी डाउट की सीरीज आने वाली है। अपने क्वेश्चन करो, अपने क्वेश्चन करो और डाउट अपने नोट्स करके रखो, वो डाउट आप मुझे भेज देना ग्रुप में और मैं आपको एक एक डाउट यहां सॉल्व करके बताऊंगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, तो डाउट आप, मैं डाउट की क्लास में हम लेके आने वाले हैं बहुत जल्दी, उसका टीजर लॉन्च करने वाले हैं। टीजर मैंने बनाने को दे दिया है, टीजर बनते ही लॉन्च हो जाएगा, आपको ट्राई करेंगे और फिर जबरदस्त तरीके से डाउट क्लास भी लिया करेंगे, ठीक है, जिससे कि एक एक डाउट आपके क्लैरिटी हो। और मैं चाहूंगा कि आपको क्लैरिटी मिले, डाउट भी मिले। और आप बहुत क्वेश्चन करते हैं, डाउट तो आते होंगे, नॉर्मल है।
आइए सॉल्व करते हैं, सीधा सीधा निकालते हैं, स्पीड से निकालें। दस साल पहले, टेन ईयर आफ्टर, ए और बी की एज का रेशियो तीन दो है। दस साल बाद, पहले एगो है, ये है फोर रेशियो थ्री, सीधा कन्वर्ट करते हैं, थ्री और वन का डिफरेंस वन, वन, और यहाँ कितना डिफरेंस बीस, तो वन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, बीस साल को। कितना time, twenty times. Present age of A, तो कैसे भी निकालने, एगो की बात कर रहे हैं, ये टेन ट्वेंटी टाइम्स, तो साठ साल, दस साल पहले, तो आज कितनी हो गई, सत्तर साल। ऐड करना पड़ेगा, इसमें भी ट्वेंटी टाइम्स, चालीस, आज कितनी हो गई, पचास साल। बताइए इट इज क्लियर और नॉट? हमने बहुत ही जबरदस्त तरीके से एक एक कंसेप्ट को समझा है, बहुत ही अच्छे से इसको डिस्कस किया है। और इसके अलावा अब आपके एज में मिलेंगे एवरेज वाले क्वेश्चन, ध्यान से देखना, एज चैप्टर में आपको मिलेंगे एवरेज वाले क्वेश्चन, एवरेज वाले क्वेश्चन, एवरेज वाले क्वेश्चनों को average based questions, average based question को हम पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे एवरेज चैप्टर में, उसको अलग पढ़ेंगे सेपरेट से। सर डाउट नहीं आए मैथ में, ऐसा तो हो सकता है कभी। <laughs> ठीक है बच्चों, तो अब मैं चाहूंगा कि आप कमेंट सेक्शन को खाली ना छोड़ें और कमेंट में ये आंसर दें, कमेंट बॉक्स में इनका आंसर देना। Question number first, homework, that is the homework, ये आपका होमवर्क है। होमवर्क देना बहुत जरूरी है ताकि आप अच्छे से सॉल्व करें। ये आपका होमवर्क है। और एक ये है, आंसर करना है कमेंट बॉक्स में। बताइए इट इज क्लियर? सर मुझे टाइम नहीं मिलता है, टाइम मैनेजमेंट कैसे करें? कश्यप टाइम तो करना पड़ेगा बच्चा। आप कौन सी क्लास में हो, टाइम नहीं मिलता? कौन सी क्लास में हो? ट्वेल्थ में है, ट्वेल्थ पास हैं, और आप मुझे ये भी नहीं पता कि मतलब आपकी क्या डेली रूटीन रहता है। सर वाईटी क्लास करते करते नाइट हो जाता है। <laughs> कोई नहीं, एक, एक दिन हम इस पर अच्छे से डिस्कस करेंगे कौशल, आपके इस, इस बात पे हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो मैं बता दूं, पहले बात तो ये वाला जिस जो इसमें नहीं है क्वांट फॉर लॉ एग्जाम, इसमें आ जाना फटाफट, नंबर वन। दूसरा, अगर आप देख ही रहे हैं, अगर आपको पेड से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, पेड Batch, पेड Batch से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, नंबर वन, सबसे पहले Adda247 पे जाएंगे, ऑल कोर्सेज में जाएंगे, अंडर ग्रेजुएट में जाएंगे, और अंडर ग्रेजुएट के बाद आपको आना है यहाँ लॉ एंट्रेंस एग्जाम में। जैसे ही लॉ में आएंगे आपको तीन चीजें मिलेंगी, आपको क्लैट से भी मिलेगा रिलेटेड, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। CLAT से भी लेगा, A M U, M S C E T, D U L L B, slat, ailet और जे एम आई, सबसे रिलेटेड आपको डेटा यहाँ मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल सबसे बेस्ट जैसे एम एस सी ई टी की बात करें या सबसे अच्छा बात करते हैं, अगर हम सबसे बेस्ट देखें, काफ़ी बच्चे जो है डी यू एल एल बी के लिए ट्राई कर रहे हैं, वो कहते हैं सर हम CLAT के लिए ज़्यादा वेट नहीं करना चाहते, उससे पहले हम चाहते हैं कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। तो आपको डी यू एल एल बी के लिए सबसे बेस्ट है। लॉ एंट्रेंस एग्जाम में गए डी यू एल एल बी, तो आप देखेंगे डी यू एल एल बी अभी टॉपर्स 2.0 Batch लॉन्च हो चुका है डी यू एल एल बी के लिए। We have to leave now, thank you, very very good, will have to, बिल्कुल बिल्कुल। तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे है 200 आवर्स के क्लासेस, 10 टेस्ट सीरीज है, टॉप 148 ई बुक्स, 148 बहुत ज्यादा है। इसके अलावा आपको कंप्लीट इसका जो स्टेटस है, क्या क्या पेपर है, कितना है, सब आपको मिलेगा। इसके अलावा कंप्लीट हमारा देखो जो Adda247 है, स्टडी प्लान अपना पहले ही लॉन्च कर देता है, जिससे आपको क्लैरिटी हो जाए कि सर किस तरह से हमें क्वेश्चन आने हैं, कहाँ पूछे जाने हैं, क्या उसका फंडा है। और इसके अलावा देखो और क्या क्या देखने वाले हम आपको अपने स्टूडेंट को और क्या देते हैं, पीडीएफ तो देते ही हैं, नोट्स देते हैं। जब हम आपको पेड में पढ़ाते हैं उसमें पीडीएफ देते हैं, नोट्स देते हैं, शॉर्ट ट्रिक्स देते हैं। उसके अलावा आपको बहुत ज़्यादा मिलता है डेली प्रैक्टिस, प्रैक्टिस में मिलती रहती है। 2000 क्वेश्चन का कलेक्शन देते हैं, डेली प्रैक्टिस क्विज देते हैं, 10 मॉक टेस्ट और 40 सेक्शनल कट ऑफ। लेकिन एक बात ध्यान रखना, आप कभी भी जो पेमेंट यहाँ लिखा है वो पेमेंट नहीं करनी है, हमेशा अप्लाई करना है कोड, और कोड क्या आप जानते हैं Y696। हमेशा जैसे ही आप अप्लाई करेंगे Y696, Y696, आपको अप्लाई पे क्लिक करना है, जबरदस्त तरीके से डिस्काउंट मिलेगा और इस डिस्काउंट के साथ अपनी जबरदस्त तरीके से 81% ऑफर तैयारी शुरू कर सकते हैं। चलिए फिर बच्चों आज के लिए अलविदा, मिलते हैं बहुत जल्दी कल। जय हिंद।